जय श्री श्याम बच्चों। आज मैं बात करने वाला हूं CMA Foundation बच्चों के बारे में। बच्चों जैसे आप सबको पता है कि आप लोग के अब एग्जामिनेशन जो है वो 16 जुलाई से है, ठीक है। चारों पेपर आपके एक ही दिन होने हैं, paper number 1, paper number 2, paper number 3 and paper number 4। काफी बच्चे घबराए हुए हैं। तो बच्चों लगभग मोटा मोटा अगर मैं बात करूं आज से लेकर तो 10 से 11 दिन आप लोग के बचे हैं। तो किस तरीके से आप लोगों ने बिजनेस मैथमेटिक्स और स्टैटिस्टिक्स की तैयारी करनी है इन 10 दिनों में, ठीक है, वो डिटेल में बताने वाला हूं, ध्यान से आप लोगों ने देखना है। कई बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने अभी काफी सारे चैप्टर्स स्टार्ट नहीं किए, वो चैप्टर्स उनको डिफिकल्ट होते हैं। तो मैं ओवरऑल लेकर बात कर रहा हूं कि किन किन चैप्टर्स पे आप लोगों ने फोकस करना है। तो सबसे पहले मैं बात करने वाला हूं बिजनेस स्टैटिस्टिक्स की अगर मैं बात करूं, ठीक है बच्चों, तो इसके अंदर आपने किस किस चीज पे फोकस करना है वो आपने ध्यान रखना। बिजनेस स्टैट की बात कर रहा हूं। इसके अंदर बच्चों आप लोग क्या क्या करने हैं, सबसे पहले जो measure of central tendency and dispersion है, ठीक है, इसके एमसीक्यू करना ना भूले, ठीक है। ऑलरेडी इसकी हमने क्लासेस ली थी, बहुत बढ़िया क्लास रही हो। उसके अंदर मैंने क्या करा था, एमसीक्यू क्वेश्चन कराए, उतना क्वेश्चन कर लोगे तो it is more than sufficient, है ना। और ज्यादा से ज्यादा जो आपके मॉड्यूल के एक्सरसाइज के पीछे ट्रू फॉल्स है, मैच the following है, वो कर लेंगे तो और सोने में सुहागा। इसके अलावा आपका कहीं से भी देखने को नहीं मिलेगा। आपके जो पेपर आते हैं वो सारा आपका मॉड्यूल से ही देखने को मिलता है बच्चों। तो measure of central tendency and dispersion के MCQ, true false, fill in the blank जो भी है आपके, ठीक है, इलास्ट्रेशन को छोड़ दो, इलास्ट्रेशन बड़े बड़े दे रखे हैं, वो करने की जरूरत नहीं है। इसके बाद बच्चों कोरिलेशन एंड रिग्रेशन वाला पार्ट जरूर कवर करें, ठीक है, ये काफी इंपॉर्टेंट है, फॉर्मूला बेस्ड है, इसके भी आपने MCQ, true false, fill in the blanks करने। इसके बाद दो चैप्टर और आ जाओ, एक है सर इंडेक्स नंबर और दूसरा है मेरे बच्चों स्टैटिस्टिकल रिप्रेजेंटेशन ऑफ डेटा। बस इतना कर लो, आप लोग के लिए सफिशिएंट है। अगर मैं स्टैट्स की बात करूं, इतने चैप्टर्स अगर आप अच्छे से करते हैं, इसके एमसीक्यू ट्रू फॉल्स अच्छे से कर लेते हैं, आराम से क्लियर कर जाएंगे, ठीक है। ये उन सभी बच्चों के लिए बोल रहा हूं जिनको प्रोबेबिलिटी टफ लगता है, छोड़ दो अगर टफ लगता है तो। कैलकुलस करने की जरूरत नहीं है, छोड़ दो अगर वो टफ लगता है तो, है ना, क्योंकि काफी बच्चे हैं नॉन मैथ्स बैकग्राउंड के हैं तो उन्हें तो टफ लगेगा ही। तो इतना पोर्शन आप अगर कर लेते हैं तो अच्छे से मार्क्स ला सकते हैं बिजनेस स्टैट्स के अंदर। अब मैं बात करने वाला हूं बच्चों आप लोग का मैथमेटिक्स के अंदर, ठीक है, बिजनेस मैथ्स के अंदर। तो बिजनेस मैथ्स के अंदर आप लोगों ने क्या क्या फोकस करना है, इसके अंदर सबसे पहले, ठीक है, सिंपल इंटरेस्ट वाला पार्ट कवर करो, ठीक है, सिंपल इंटरेस्ट हो गया सर। उसके बाद आ जाओ आपका कंपाउंड इंटरेस्ट, बहुत सिंपल क्वेश्चन इससे पूछे जाते हैं, एमसीक्यू क्वेश्चन जो है आपके मॉड्यूल के अंदर दे रखे हैं वो कवर करो।
इसके बाद एन्युटी के भी क्वेश्चंस काफी सारे पूछे जाते हैं, वो कवर कर लो बस, ठीक है, इतना इसके अंदर करो। उसके बाद आ जाओ बच्चों मेरे रेशियो वाला पार्ट कवर करो, रेशियो के बाद प्रोपोर्शन, ठीक है, उसके बाद इंडिसेस, ठीक है, लॉग भी आप कर सकते हैं क्योंकि लॉग की सिर्फ प्रॉपर्टी करनी है आपको, ठीक है। लॉगरिथम की जो प्रॉपर्टीज हैं, 7-8 प्रॉपर्टीज दे रखी हैं, वो अच्छे से याद कर लो, सारे क्वेश्चन आप निकाल लोगे। उसके बाद बच्चों आप आ जाओ और क्या कर सकते हैं इसके अंदर, और एक चैप्टर अगर मैं बात करूं आपका क्वाड्रेटिक इक्वेशन, ये आप खींच लो, ये भी इजी है। उसके बाद AP and GP, arithmetic progression and geometric progression जो है, ये पार्ट कवर कर लो। बस इतना कर लो मैथ्स के अंदर। क्या करना है, मैं बार बार कह रहा हूं, जो मॉड्यूल है उसके exercise question, MCQ, true false, fill in the blanks, match the following, बस ये कर लो, इलास्ट्रेशन करने की जरूरत नहीं है। बस ये सब कवर करते हैं बच्चों, 110% कह सकता हूं कि आप लोग पास हो जाएंगे पहले अटेम्प्ट में, ठीक है। उम्मीद करता हूं कि आप लोग ऐसे ही फॉलो करेंगे, मेरी बात आपको समझ में आ गई होगी। और कई सारे बच्चे, अगर आप लोगों को फिर भी दिक्कत लगती है, हम लोग अल्टरनेट डेज पे क्लास ले रहे हैं, एक दिन अकाउंट्स की चल रही है, एक दिन आपका बिजनेस मैथमेटिक्स स्टैट्स का चल रहा है, इसी तरीके से बच्चों लॉ का भी आपको आगे को देखने को मिलेगा, ठीक है। तो वहां से भी आप एमसीक्यू कवर कर सकते हैं जो आप लोगों को दिक्कत आ रही है। बट मॉड्यूल के सारी चीजें करनी है, क्या, true false, MCQ, fill in the blanks, match the following, illustration नहीं, बस ये फॉलो करो, मोर देन सफिशिएंट। तो मिलते हैं बहुत जल्द बच्चों अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री श्याम।